Friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. Ferrous ascorbate and folic acid tablet का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ब्रांड नेम की बात करें तो Hemfer xt काफ़ी फेमस ब्रांड है। Ferose xt जो भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाए आप ले सकते हैं। वहीं देखते हैं डॉक्टर इसको कहाँ पे प्रिस्क्राइब करते हैं। तो Ferrous Ascorbate की जिसको कमी हो, यानी आयरन की जिसको डिफिशेंसी हो या Folic acid की जिसकी डिफिशेंसी हो, तो ये जो है डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। anemia problem यानी रक्त अल्पता की समस्या जिसे हो, यानी खून की कमी जिसे हो, तो डॉक्टर इसे देते हैं। या ब्लड डिफिशेंसी यानी खून की कमी हो, iron deficiency हो, आयरन की कमी हो यानी लोह तत्व की कमी हो, और mangaloblastic anaemia जिसको हो, ये भी आयरन की डिफिशेंसी से होता है, उसमें भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। weakness यानी बहुत ज़्यादा कमजोरी हो तब भी ये दिया जाता है। pregnancy के दौरान जब महिलाओं में आयरन की डिफिशेंसी हो जाती है तब भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। वहीं अब कुछ इसके Side effect की बात कर लेते हैं तो कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज हो सकता है इसे लेने पर, डायरिया हो सकता है, स्टमक अपसेट हो सकता है। और कुछ प्रिकॉशन की बात करते हैं, मान लो कि वैसे होते नहीं हैं, बट अगर ऐसे एलर्जिक रिएक्शन हो रहा है तो आप डॉक्टर से तुरंत जो है कंसल्ट करें, क्योंकि डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है। वहीं डोजेज की बात कर लेते हैं तो वन टैबलेट ओडी या बीडी, वो सीवियरिटी डिपेंडेंट पेशेंट यानी पेशेंट को कितनी आयरन की कमी है, क्योंकि जब आयरन की जब जांच करवाते हैं डॉक्टर या फिर जब वो डायग्नोस्टिक करके ये प्रिस्क्रिप्शन करते हैं तब लिखते हैं कि हाँ इनको आयरन की डिफिशिएंसी है, तब दिया जाता है। वो उसके सीवियरिटी पे डिपेंड करता है कि डॉक्टर उसको जो है कितनी मात्रा में देंगे या फिर एक टाइम देंगे इस टैबलेट को या दो टाइम में देंगे। ओके thanks. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।